तो आपको इस चेप्टर में क्या क्या पढ़ना है तो आपको इस चेप्टर में क्या क्या पढ़ना है आप में पॉइंट जो है वो देख लेते हैं growing plants from seed, dispersal of seed, growing plants from spore, growing plants from vegetative parts, agriculture, protection of crop and grains. Okay. Plant reproduce their own kind in many ways. Flowering plant reproduce through seed, non-flowering plants reproduce through spores. Some plants reproduce from other part of them, roots, stem and leaves. Plant अपने ही जैसे पौधी को reproduce करता है in many ways. कुछ plant होते हैं जो flowering होते हैं और कुछ non-flowering plant. Flowering plant reproduce होते हैं seed के through and non-flowering plant reproduce होते हैं spore के through. और कुछ ऐसे plant हैं जो root, stem and leaves के through reproduce होते हैं. Okay. लेकिन बच्चों क्या आप जानते हैं कि ऐसे कौन से plant हैं जो root, stem और leaves के through reproduce होते हैं. तो चलिए मैं आपको बताती हूं. तो root के through कौन से ऐसे plant हैं जो reproduce होते हैं तो वो है carrot, radish and sweet potato. यह ऐसे plant हैं जो root के through reproduce होते हैं. अब हम बात करते हैं ऐसे plant जो reproduce होते हैं stem के through. तो stem के through reproduce होने वाले plant हैं potato, ginger, sugar can and rose. अगर आपने कभी rose के plant को लगाया होगा घर में तो आपने देखा होगा कि उसको stem के through ही लगाया जाता है. अब हम बात करते हैं leaves के through reproduce होने वाले plant के बारे में. तो क्या आपको पता है कि ऐसे भी plant हैं जो leaves के through reproduce होते हैं उस plant का नाम है bryophyllum. ब्रायोफिलम का जो plant होता है उसकी पत्ती के द्वारा reproduce होता है. जब उसके पत्ती को क्या करते हो आप soil में दबा देते हो तो कुछ दिन बात क्या होता है? चे से दस दिन के बीच में उसके leaves के जो किनारे से new plant या baby plant आने लगते हैं. ब्रायोफिलम कैक्टिस के तरह ही विखता है उसका जो leaves होते हैं काफी मोते होते हैं. Next, growing plants from seed. When we cut open the fruit, we find seed in them. Some fruit have many seeds such as watermelon and some have only one seed such as mango. जब आप किसी fruit को open करते हो, मानलो watermelon को आप open करते हो, तो आप क्या देखते हो? उसमें बहुत सारे seeds आपको दिखाई देते हैं. और कुछ ऐसे fruits हैं जिनको आप open करते हैं, तो उनमें सिर्फ one seed दिखाई देता है, जैसे mango. mango को जब आप देखते हो तो उसके अंदर सिर्फ एक ही और बीज रहता है और watermelon के अंदर धेर सारे रहता है. आपने guava देखा हो, उसके अंदर भी बहुत धेर सारे seeds होते हैं. Part of a seed. The external covering of a seed is termed as a seed code. It protects the seed inside. It color varies from plant to plant. The spot where the seed is attached to the fruit is known as a scare. There is a small hole on just top of the scare. So, which a seed absorbs water. Spot, जहां seed क्या होते हैं? Attacks होते हैं. किस से? Fruit से. उसे हम क्या कहते हैं? Scare कहते हैं. There is a small hole on just top of the scare. और scare के उपर क्या होता है? Scare के just उपर, top पे होता है small hole. मतब छोटा छिद्र होता है, जिसके थ्रूँ क्या होता है? Seed absorb करता है water को. आगे देखो, when we remove the seed coat, जब आपकी seed coat को क्या करते हैं? Remove करते हैं, या open करते हैं, we get seed leaves. आपको क्या दिखाई देता है? Seed leaves दिखाई देते हैं. माल लो, आपके पास एक चने का seed है. जब आप उसको open करते हैं, उसको ऊपर छिलका रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं? और seed coat कहते हैं, और seed coat ये अंदर वाला जो पार्ट होता है, उसे कौटी लेड़ान कहते हैं. या seed leaves कहते हैं, they store food for the baby plant inside. और उसके अदर क्या होता है? food store होता है, किसके लिए? for baby plant के लिए. some seed have only one kotAR कुछ seed में क्या होते हैं, सिर्फ एक, बीच पत्र होते हैं और कुछ में δो होते हैं, जैसे आप राइस के seed को क्या open कर सकते हो? नहीं, आप गेहूं के seed को open कर सकते हो? नहीं, आप मक्के की seed को open कर सकते हो? नहीं और कुछ सीड ऐसे होते हैं जिनको अगर आप ओपन करेंगे उसके उपर छिलका रहता है और अंदर आपको जो उसमें दो कौटी लेनिंस है दो बीज बत होता है जैसे बीन हो गया, जैसे मटर हो गया, मैंगो हो गया तो बच्चो आपको पता है, what do you mean by germination of seed? बीजों का अंकुरन, तो ऐसी प्रक्रिया जिनके थ्रू क्या होते हैं कि एक बीज से छोटे प्लांट का अंकुरन होता है, उसे हम क्या कहते हैं, germination कहते हैं या अंकुरन कहते हैं the process by which a seed produce a baby plant or seedling is called germination, there are various stays of germination, ऐसी प्रक्रिया जिसके त्वारा, seed से बेबी प्लांट का अंकुरन होना या बीज का अंकुरन होना, उसे हम क्या कहते हैं, germination या अंकुरन, आगे रेखो, germination के बहुत सारे stays है, when the seed is sown in the soil, it get water and nutrient from the soil, air also reach the seed through pore in the soil, it also get warmth from inside and form the sun through pore in the soil, after some time, the seed coat breaks and baby plant embrace, the baby plant develop root and soup, as the plant grown in size, it develops leaves, the cotyledon shrink and disappear, okay? इसमें क्या पोला जा रहा है कि जब आप किसी seed को जमीन में या soil में क्या करते हो, बोते हो, तो उसे water and nutrient कहां से मिलता है, soil से मिलता है, एर भी कहां से, seed में air कहां से पहुचता है, वो भी कहां से, soil के थ्रू पहुचता है, और उसे seed में गर्माहट जो होते हैं, उसे कहां से मिलती है, वो भी soil से मिलती है, कहां से sun के थ्रू मिलता है, after some time कुछ दिन बाद क्या होता है, seed coat जो होता है, ब्रेक हो जाता है, और उसमें से baby plant निकलता है, आपने किसी seed को देखा होगा, अपने आसपास, या आपने खेत में, या आपने कही जमीन पे पड़े, जब कोई seed क्या होता ह जमीनेट हो जाता है, इसका मतलब वो अंकुरन हो जाता है, तो आपने देखा होगा, कि जब वो उसमें से छोटा सा plant निकलता है, तो उसके ऊपर का जो seed का जो cover होता है, जिसे हम छिलका कहता है, वो क्या होता है, वो हड़ जाता है, अगर आपने नहीं देखा है, तो एक seed लेना और उसे soil के अंदर उसे सोन कर देना, दबा देना, जिससे उसमें से कुछ दिन के बाद नए प्लांट जबाएंगे, छोटा प्लांट पे भी ब्लांट आएगा, तो आप देखेंगे, उसके ऊपर का जो cover होता है, वो हड़ जाता है, वो break हो जाता है, यहीं समें बोल बाद जार है, उसके बाद क्या होता है, जैसे जैसे प्लांट बड़ा होता है, उसकी जो पतियां होते हैं, वो develop होनी सुरू हो जाती है, the cotylidon shrink, cotylidon क्या होता है, जो 20 पत्र होता है, वो shrink होने लगता है, और वो धिरे धिरे disappear हो जाता है, ओके, I hope आपको यह चैप्टर सम क्या होता है?